जय श्री नामदेव जी महाराज। दसवां अध्याय, प्रभु को गर्म दूध पिलाना। एक दिन श्री नामदेव जी की माता गोणाबाई चूल्हे पर दूध गर्म करने के लिए रखकर किसी काम से बाहर चली गई। नामदेव जी बाहर से आए और दूध को उबल, उबलता देखकर सोचने लगे कि मैं अपने प्रभु को दूध ही पिलाऊं पिलाऊं। नामदेव जी ने दूध का बर्तन उठाया और भगवान के मंदिर में ले जाकर ठाकुर जी के आगे रख दिया। आप हाथ जोड़कर प्रभु से विनती करने लगे, हे प्रभु, मैं आपके लिए दूध लाया हूँ, कृपया आप इसे ग्रहण करें। यह सुनकर प्रभु जी चुप रहे और नामदेव जी ने कहा कि प्रभु, यदि आपने मेरा लाया हुआ दूध न पिया तो मैं जिंदगी में कभी भी दूध नहीं पीऊँगा। प्रभु ने नामदेव की यह बात सुनकर वह गरम गरम दूध पी लिया। इस पर नामदेव जी बहुत प्रसन्न हुए और खाली बर्तन लेकर घर को वापस आ गए। इतने में उनकी माता जी भी घर आ गई और नामदेव जी से पूछने लगी कि पुत्र, यह बर्तन तो खाली है, इसका दूध कहाँ है? तो नामदेव जी ने कहा कि वह दूध तो मैं ठाकुर जी को पिला आया हूँ। माता जी ने हैरान होकर कहने लगी कि पुत्र, वह दूध तो बहुत गर्म था, उससे प्रभु जी के मुंह में छाले पड़ गए होंगे। नामदेव जी और उसकी माता ने प्रभु से कहा कि हे प्रभु, आपके मुंह में छाले पड़ गए हैं। तो प्रभु ने भक्त की प्रेम भावना में हुई नादानी को छिपाते हुए कहा कि नामदेव की जो नामदेव ने श्रद्धा और प्रेम से के साथ मुझे दूध पिलाया है, वह श्रद्धा और प्रेम मेरे होठों पर आ गया है। आज का दसवां अध्याय यहीं समाप्त होता है। जय श्री नामदेव जी।